कक्षा अष्टमी सप्तमः पाठः भारत जनता हम के प्रश्नोत्तर करते हैं बच्चों। अभ्यास कार्य का पहला प्रश्न देखिए ध्यान से। पहला प्रश्न है, पाठे दत्तानां पद्यानां सस्वर वाचनं कुरुत। पाठ में दिए हुए पद्यों का सस्वर गायन करें, वाचन करें। बहुत ही सुंदर पद्य हैं ये, आप इनका अभ्यास करें गायन का, बहुत ही सुंदर छंद है। लयबद्ध तरीके से इसको गाने का अभ्यास करें आप। इसके बाद आगे बढ़ते हैं द्वितीय प्रश्न की ओर। द्वितीय प्रश्न को देखिए ध्यान से। दूसरा प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखें। पहला भाग देखेंगे इसका क। अहम वसुंधराम किम मन्ये। अहम वसुंधराम किम मन्ये, अर्थात बच्चों मैं वसुंधरा को क्या मानती हूँ। मैं कौन? मैं भारत की जनता। मैं भारत की जनता वसुंधरा पूरी पृथ्वी को क्या मानती हूँ? तो इसका उत्तर बड़ा आसान है, आप जानते हैं, आपने पाठ को पढ़ा है। तो भारत की जनता पूरी पृथ्वी को ही क्या मानती है? अपना परिवार। तो कवि के शब्दों में कहें तो क्या आएगा? कुटुंबम। लिखेंगे ध्यान से, कुटुंबम। इसके बाद इसका ख भाग देखेंगे। अहम सहजा प्रकृति का, मम सहजा प्रकृति का अस्ति। मम मेरी सहजा प्रकृति सहज स्वभाव क्या है? का अस्ति। मेरा सहज स्वभाव क्या है? मित्रता का, मैत्री। तो इसका उत्तर लिखेंगे मैत्री। अगला प्रश्न ग भाग, अहम कस्मात् कठिनाम भारत जनता अस्मि। मैं किससे कठिन भारत की जनता हूँ? कठिन मतलब कठोर। मैं किससे अधिक कठोर भारत की जनता हूँ? तो पाठ में हमने पढ़ा था कि भारत की जनता वज्र से भी कठोर है, कुलिश अर्थात वज्र से भी अधिक कठोर बन जाती है परिस्थितियों के आने पर। तो यहाँ पर हम उत्तर लिखेंगे इसका कुलिशात। क्या उत्तर आएगा इसका? कुलिशात, अर्थात वज्र से भी अधिक। कुलिशाद अपि कठोरा। अहम मित्रस्य चक्षुषा किम पश्यन्ति भारत जनता अस्मि। मैं मित्र की दृष्टि से क्या देखती हुई भारत की जनता हूँ। घ भाग देखिए, अहम मित्रस्य चक्षुषा किम पश्यन्ति भारत जनता अस्मि। मैं मित्र की दृष्टि से क्या देखती हुई भारत की जनता हूँ। मैं मैं क्या देखती हूँ? पूरे संसार को ही मित्र की दृष्टि से देखती हूँ। तो क्या आएगा? समम जगत। उत्तर आएगा इसका समम जगत, अर्थात पूरे संसार को। तीसरा प्रश्न देखिए। तीसरा प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि पूर्ण वाक्येन लिखत।
तृतीय प्रश्न में हमने पूरे वाक्य में प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। पहला भाग है इसका क, भारत जनता हम कही परिपूता अस्मि। मैं भारत की जनता किन से परिपूर्ण हूँ? मैं भारत की जनता कहीं परिपूता अस्ति अध्यात्म सुधा तटिनी स्नान ही। आपको याद होगा, हमने पद्य में पढ़ा है पाठ में कि भारत की जनता आध्यात्म रूपी अमृत के सरोवर में स्नान से परिपूर्ण है। आध्यात्म अर्थात जो हमारे भारत का दृष्टिकोण है कि आध्यात्म से ही हमारी सद्गति होती है और हम मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं, तो आध्यात्म रूपी अमृत की नदी में स्नान करने से पवित्र हुई, परिपूता मतलब पवित्र हुई भारत की जनता हूँ। आप वही वाक्य देखेंगे तो वहाँ से छाट के इसका उत्तर कहीं के स्थान पर जहाँ कहीं लिखा है केवल ये शब्द हट जाएगा और शब्द आएगा अध्यात्म सुधा तटिनी स्नान ही। फिर है समम जगत कथम मुग्धम अस्ति, पूरा संसार कैसे मुग्ध है? गीत ही और काव्य ही नृत्य ही, गीत ही काव्य ही नृत्य ही मुग्धम अस्ति। पूरा वाक्य बताएंगे हम, समम जगत गीत ही नृत्य ही काव्य ही मुग्धम अस्ति। सारे पाठों में से ही सारे प्रश्न लिए गए हैं, आप छाटेंगे तो आपको पद्य में बड़े आराम से इसके उत्तर मिलेंगे। अहम किम किम चिनोमि, मैं क्या क्या चुनती हूँ। अहम प्रेयः श्रेयः च चिनोमि, मैं प्रेयस और श्रेयस दोनों का ही, उभयम चिनोमि दोनों का ही मैं चुनाव करती हूँ। अहम कुत्र सदा दृश्ये, मैं कहाँ पर हमेशा दिखती हूँ, सदा मतलब हमेशा दृश्य दिखती हूँ। तो पूरे संसार में ही भारत की जनता विभिन्न देशों में अपने रोज़गार के कारण से अपनी बुद्धि के बल पर गई हुई है, तो पूरे संसार में ही दृश्यमान है, पूरे संसार में ही पूरे भारत की जनता अलग अलग हिस्सों में दिखाई देती है। तो इसका उत्तर बनेगा अहम विश्वस्मिन जगति सदा दृश्ये। और इसका तीसरे का आखिरी भाग है ङ, समम जगत कही कही मुग्धम अस्ति, पूरा संसार किस किस से मुग्ध है? तो समम जगत गीत ही नृत्य ही और काव्य ही च मुग्धम अस्ति। इस तरह हम बना सकते हैं इसका उत्तर। इसमें दिया हुआ है पाठ में एक पद्य में आता है समम जगत काव्य ही गीत ही और नृत्य ही मुग्धम अस्ति। अब देखिए इसके बाद अगला, अगले स्लाइड पे चलेंगे।
चौथा प्रश्न है संधि छेदम पूर्यत। संधि छेद हमें करना है, कहीं कहीं पर किया हुआ है। उदाहरण के लिए देखिए, विनयोपेता, इसमें स्वर संधि का गुण संधि भेद हुआ है, विनय जमा उपेता। अगला भाग है कुसुमादपि, तो इसमें क्या बनेगा? कुसुमात, द के स्थान पर त हो जाएगा, कुसुमात, त में हलंत लगाएंगे और अपि, कुसुमात जमा अपि। यहाँ पर व्यंजन संधि हुई है, जशत्व संधि, प्रथम वर्ण के स्थान पर वर्गीय तृतीय वर्ण हो जाता है स्वर बाद में होने पर। चिनोम्य उभयम, यण संधि का उदाहरण है, ई के स्थान पर य हुआ है, हम संधि छेद करेंगे तो वापस ई बन गई, चिनोमी, ई, म के बाद ई, चिनोमी जमा उभयम। स्वर बाद में होने पर क्या होता है कि ई को य हो जाता है यण संधि में, चिनोमी जमा उभयम, ये बन जाएगा चिनोमी जमा उभयम। फिर से देख लीजिए एक बार, चिनोमी उभयम शब्द है, जोड़ते हैं चिनोम्य उभयम, य में उ की मात्रा चली जाती है, अलग करते हैं तो क्या बनता है? चिनोमी जमा उभयम, म में हलंत लगाएंगे। नृत्यैर्मुग्धम, नृत्य ही जो ऊपर र है माँ के ऊपर, उसके स्थान पर विसर्ग आ जाएंगे, नृत्य ही, य में बड़े की मात्रा और साथ में विसर्ग, नृत्य ही। प्रकृतिरस्ति, प्रकृति ही विसर्ग जमा अस्ति, र के स्थान पर विसर्ग हुआ और र में जो अ है वो जमा के बाद गया तो बना प्रकृति ही जमा अस्ति, प्रकृतिरस्ति। विसर्ग संधि का उदाहरण है। लोक क्रीड़ा सक्ता, लोक क्रीड़ा जमा आसक्ता, आसक्ता अर्थात लोक क्रीड़ा में आसक्त। दीर्घ संधि हुई है यहाँ, स्वर संधि का पहला ही भेद है दीर्घ संधि। इसके बाद देखिए अगला प्रश्न, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पांचवा प्रश्न देखिए ध्यान से, इसमें हमने क्या करना है? विशेषण पदानी, विशेष्य पदानी, विशेष्य और विशेषण पदों का मिलान करना है। सुकुमारा, आप इसमें देखेंगे संस्कृत के जितने भी विशेषण विशेष्य हैं उसमें एक समान लिंग, विभक्ति और वचन होते हैं, तो उसी के आधार पर विशेषण विशेष्यों का मिलान बहुत ही सरल सा कार्य है। ये आपको बड़ी क्लासेस में भी बड़ा काम आएगा। ये प्रश्न आपका बारहवीं कक्षा तक आता है। विशेषण विशेष्य पद्यांश में से और नाट्यांश में से, अपठित गद्यांश में से सभी तरह के प्रश्नों में ये जरूर पूछा जाता है, तो इसको बड़े ध्यान से समझ लें। विशेषण विशेष्य क्या हैं।
सुकुमारा, सुकुमारा के साथ क्या मिलान कर सकते हैं हम बच्चों? सोचिए जरा, जगत, संसारे, भारत जनता, प्रकृति ही और जगती, इनमें से क्या है जो कि स्त्रीलिंग का है और साथ में सुकुमारा जो शब्द है उसका विशेष्य भी बन सकता है। अब देखिए दो चीज़ आती हैं जो स्त्रीलिंग में है, एक तो है भारत जनता और दूसरा है प्रकृति ही। तो सुकुमारा भारत जनता के साथ लगाएं या प्रकृति के साथ? जब हमें इस तरह का संशय होता है तो हम अगले शब्द पर भी जाते हैं, सहजा। सहजा अर्थात एक नेचुरल, बिल्कुल सहज स्वभाव है उसका। हमने पढ़ा था पाठ में, कवि ने कहा है कि सहज प्रकृति है, सहज स्वभाव है। तो हम सहजा के साथ लगाएंगे प्रकृति को, और सुकुमारा जो है वो स्त्रीलिंग शब्द वो जाएगा भारत जनता के साथ। फिर है विश्वस्मिन, इसमें सप्तमी का एक वचन प्रयुक्त हुआ है और सप्तमी का एक वचन भी हमें दो जगह मिलता है, एक तो संसारे और एक जगती। ठीक है, लेकिन जो कवि ने प्रयोग किया है वो कहाँ किया है? समस्ते के साथ संसारे को और विश्वस्मिन के साथ जगती को। विश्वस्मिन जगती, समस्ते संसारे, और समम रह गया वो जाएगा समम जगत, नपुंसकलिंग वाला शब्द नपुंसकलिंग के साथ। समस्ते संसारे सप्तमी के एक वचन में है। अब देखिए सारा जब हमने मिलान किया है, जब आप अपनी कॉपी में इस काम को करेंगे तो सही उत्तर सामने सामने लिखेंगे। इस तरह से मैचिंग आप नहीं करेंगे, ना परीक्षा में, ना टेस्ट में, और ना ही अपने अपनी कॉपी में इस तरह मैचिंग नहीं करनी है। जो आपको सही उत्तर मिलता है, जैसे सुकुमारा के साथ भारत जनता उसके सामने लिखेंगे, सहजा के साथ प्रकृति ही, इसी प्रकार जितने भी विकल्प हैं सभी को सही विकल्प को सामने सामने ही लिखना है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या छः, षष्ठा प्रश्नः समानार्थकानि पदानि मेलयत। समान अर्थ वाले पदों का मिलान करें। अब यहाँ पर पर्यायवाची भी आप इसको कह सकते हैं और समान अर्थ वाले शब्द, वर्ड मीनिंग जिसका एक ही अर्थ निकलता है, ऐसे शब्दों को हमने मैच करना है। ठीक है, तो देखिए जगती, जगती अर्थात संसार में, इसके साथ हम इसको मिलाएंगे जगती के साथ संसारे। और कुलिशात, कुलिशात अर्थात वज्रात, कुलिश कहते हैं वज्र को। प्रकृति ही, प्रकृति अर्थात प्रकृति क्या होता है? स्वभाव। और चक्षुषा दृष्टि से, नेत्र से, आँखों से, तो नेत्रेण के साथ मिलेगा ये। और तटिनी का अर्थ होता है बच्चों नदी, तटिनी जो है वो नदी के साथ जाएगा।
और एक ही रह गया है ऑप्शन, वसुंधरा का पर्यायवाची पृथ्वी भी है, ये द्वितीय विभक्ति के एक वचन में प्रयोग किया है कवि ने, वसुंधराम तो द्वितीय में ही है पृथ्वीम, वसुंधराम के साथ पृथ्वीम। और जैसे पिछले प्रश्न में बताया गया था, इसी प्रकार से इस प्रश्न में भी आपने सही उत्तर सामने सामने ही लिखना है। मिलान करते समय आपने परीक्षा में इस तरह से मैचिंग नहीं करनी है, जो आपको सही ऑप्शन लगती है उसको आप सामने सामने ही लिखेंगे। इसके बाद देखिए इस पाठ का अंतिम प्रश्न है, जिसमें हमने आम या ना बताना है। उचित कथनानाम समक्षम आम, जो सही वाक्य है उसके सामने हाँ, और जो अनुचित है, गलत सेंटेंस दिया गया है, गलत स्टेटमेंट है, उसके आगे हमने ना लिखना है। तो पहला भाग है क, अहम परिवारस्य चक्षुषा संसारम पश्यामि, मैं परिवार की दृष्टि से पूरे संसार को देखती हूँ। तो क्या आएगा इसके साथ? बिल्कुल ठीक, आम। ये ठीक वाक्य है, हमने पढ़ा है ऐसा इस पाठ में, और हम जानते भी हैं कि भारत की जनता पूरे संसार को एक परिवार मानती है। वसुधैव कुटुंबकम यहाँ का मूल मंत्र है। तो आम है इसका पहले का। दूसरा देखिए ख, समम जगत मम काव्य ही मुग्धम अस्ति, पूरा संसार मेरे काव्यों से मुग्ध है। ये भी बिल्कुल ठीक बात है, तो ये भी आम में ही जाएगा। अहम अविवेका भारत जनता अस्मि, जबकि कवि कहता है अहम सुविवेका भारत जनता अस्मि, भारत की जनता सुविवेका है ना कि अविवेका, तो ये बिल्कुल गलत है। हम इसमें क्या लिखेंगे? ना, ग वाले में ना आएगा। फिर है अहम घ, अहम वसुंधराम कुटुंबम न मन्ये, मैं वसुंधरा को, पृथ्वी को कुटुंब यानी परिवार नहीं मानती हूँ, ये भी गलत है। इसमें भी क्या आएगा? ना, क्योंकि हम तो परिवार मानते हैं, भारत की जनता तो पूरे संसार को एक परिवार मानती है। और अंतिम विकल्प देखिए ङ, पांचवा वाक्य, अहम विज्ञान धना ज्ञान धना चास्मि, मैं विज्ञान रूपी धन वाली और ज्ञान रूपी धन वाली हूँ, ये बिल्कुल ठीक वाक्य है। तो बच्चों ये सारे प्रश्न हमारे हो गए और योग्यता विस्तार में आपको भाव विस्तार बताया गया, कवि के काव्यों के विषय में, कवि के जीवन परिचय के विषय में बताया गया है। इसको आप अवश्य पढ़ेंगे, इसको समझेंगे। हिंदी में आपको कवि का परिचय दिया गया है, इसको आप पढ़ लें। कॉपी में आपने इतने ही प्रश्न करने हैं, सातों प्रश्न करने हैं आपने कॉपी में। तो बच्चों अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए नमो नमः, शुभमस्तु। सारा काम आप करेंगे, समझेंगे और याद भी करेंगे। धन्यवाद बच्चों।